नागेश्वर महा काल की नगरी यानी शूलिंग के पास जाने के लिए अगर आपको इजली इजी तरह से जाना है तो उसके लिए आप अपने लिए एक टिवा या बाइक वहां से आपको द्वारका से ही मिल जाते हैं आप ओ ले सकते हैं जिसका कुछ प्राइज 600-700 होता है अगर आपको अपने खुद की वेहिकल वहां पर नहीं लेनी है वहां पर रेंट पर नहीं ले से आप इजली हमारे महादयो के दर्सन कर पाएंगे द्वारका नगरी और महाकाल की नगरी की दोनों की बात करता दोनों जनकी भैन फुलेंगी भाई बहुत ही जादा है जिस्ते मुझे लाइन में दो घंटे कतार में खरा रहना पर आफ्टर उसके बाद जाके में फानली इस वार बहुत ही ज्यादा यूनिक चीज में देखनों को मिलेगी है अधिस अध्य हर हर कि अ कल रहर हर महादय महादय एक पोरानिक कथा के अनुशार स्री नागेश्वर में भगवान शंकर की नाग रोग से और देवी पारवती की नागी रोग से पूजा होती है इसलिए नागेश्वर में अपने जीवन की रच्छा के लिए गंगाजल के अभिसेख के साथ नाग नागिन का जोरा चराने का महत्त है और इस कहा जाता है कि दौपर यूग में भगवान सिरिकिष्ट ने कई बार अभिसेख और पूजा यहां पर आकर किया हुआ है महा देव का दर्सन तो बड़े ही इचिली और आराम दायक तरीगे से हमने किया आफ्टर उसके बाद हम हमारे नंदी जी महाराजी को मिले और उनकी कानों में बड़ी प्यारी प्यारी बाते कहें जो हमारे भोले नातर पहुचाने का काम करेंगे महा देव के दर्सन के पच्चात हम सामने महा देवी यानि मा दुर्गा की तरफ चल दिये वहाँ पर हमने मा भगवती का आशिरवाद लिया और उसके बाद हम मंदिर के बाहर की तरफ निकलिया महा देव मंदिर के में मंदिर से बाहर आते ही आपको छोटा सा एक मंदिर देखने को मिलेगा जहाँ पर माता पारवती, भोलेनात, गनपती और रिती सिदिक साथ गनपती और सबगल में हनुमान जी विराजमान है साथ में वहाँ से मंदिर का नजारा देखने में बहुत ही खुबसूरत और सुन्दर देखता है तो आप यहाँ पर जाकर फोटोग्राफिय और वीडियोग्राफिय भी कर सकते हैं जो कि बहुत ही मनमोख और बहुत ही सुन्दर या द्रिश्च देखने को आपको मिल सकता है यहाँ से ही मंद्पूरा मंदिर आपको क्लियर और एकड़म अच्छी तरह दिखाई देता है उसके बाद हम कुछ समय सिवाले के अंदर ही बैठे रहे जिससे हमारे मन को बहुती असीम प्रकार की सांते मिली उसके बाद हम गोपी तलाव की तरफ निकल दिये गोपी तलाव में एंटर होते ही हमें सबसे पहले माता रुखमने देवी जी का मूर्ती देखने को मिलता है जहां से हम कंकुल ले जाके स्वबाग्यवती यानि चो मेलाएं जिनकी साधी हो गई उनको देख सकते हैं और साथ में यहाँ पर हमें राम नाम का तेरता हुआ पत्थर भी देखने का मुका मिला तत पच्चास हम अपने लड़ु गुपाल की तरफ चले जहां पर हमारे लड़ु गुपाल दिको हमने जूला जुला है और वहाँ पर जुला जुलाने में एक बहुत ही अखिन प्रकार की सांती भी मिलती है तो आप अगर यहाँ पर आते हैं तो हमारे लड़ु गुपाल दिको अच्छी तरह जुला जुलाते जाना है गुपी तलाव की बात करूँ तो गुपी तलाव द्वारका से 20 किलोमेटर के आसपास है यहाँ पर आप जैसे ही आते हो आपको कुछ दुकान और कुछ सामान वी वस्तों भी आप यहाँ से खरे सकते हो जो कि कहीं भी नहीं है गुपी तलाव और यहाँ पर अर्जुन कुंड भी है गुपी तलाव की बात करें तो जब मतुरा से बगवान स्रेकृष्ट वारका की तरफ आये तो उस समय मतुरा का सब कुछ भूल चुके थे उस समय कुछ गुपीया यहाँ पर आये थी और वगवान स्रेकृष्ट में आकर विलीन हो गई थी तब से एक गुपी तलाव के नाम से मसहूर है गुपी नाथ तलाव की तरफ जाते ही प्रवेद्वार से एंट्री करते ही हमें सबसे पहले स्री गुपी नाथ जी का जात हम आगे की तरफ चले जहाँ पर हमने गाय को चारा खिला कर कुछ पूर्ण ने प्राप्त किया कहा जाता है भगवान स्रेकृष्ट में कई बार यहाँ पर आकर गायों को चारा खिलाया हुआ था गुपी तलाब की बात तरे तो यहाँ पर हमेसा ही थोरी बहुत भीड रहती है क्योंकि दर्शन आर्थी हमेसा द्वारका में दर्शन करने के बाद या महादेव सिलिण के दर्शन करने बाद यहाँ पर हमेसा आते हैं यही ओजगह है जहाँ पर भगवान स्रीक्रिष्ने गोपियों के साथ में एक बार रास भी रचाय हुआ है तो आएए इस सुद्ध पानिक का हम भी दर्शन करें गोपी चला फोटो सुट की भी एक बहुत अच्छी लोकेशन है आप यहाँ पर अलग-अलग तरह से बहुत सारे फोटो सुट कर सकते हैं साथ ही आपको गोपी तलाब के अंदर बहुत से प्रकार के अलग-अलग पच्छी भी देखने को मिलते हैं जो सायाद ही आपको कहीं देखने को मिले सो फाइनली गाई सब भी हम जा रहे भगवान स्रीक्रिष्ट की नगरी यानि भगवान स्रीक्रिष्ट के घर पे कहा जाता है बहुत कम लोग का ही बुलावा आता है उनके घर पे क्योंकि उनका गर है बेट द्वारका और सब मोश्टोबी द्वारका में दर्सन करने के बाद आपस आ जाते हैं द्वारका यानि भगवान की कचहरी बेट द्वारका यानि भगवान स्रीकिष्ट का अपना खुद का घर जहां पर भगवान स्रीक्रिश खुद विराजमा रहते थे हमेशा तो चलिए हम चलते बेट द्वारका में और प्रभु जी के धर्सन करते हैं जै द्वारकादिश